नमस्कार दोस्तों, आज हम बना रहे हैं veg fried rice. वो भी जैसे चाइनीज़ रेस्टोरेंट या चाइनीज़ गाड़ियों पे मिलता है वैसे ही। बनाना भी आसान है। चलो शुरुआत करते हैं। इसके लिए मैंने बासमती चावल लिया है, उसको धो दिया है और आधे घंटे के लिए भिगो दिया है। आप कोई भी चावल का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन पकने के बाद उसका हर एक दाना अलग होना चाहिए, इतना ही ध्यान देना है। तो मैंने चावल पकाने के लिए जितना चावल लिया था उसके फोर टाइम पानी लिया है, उसमें नमक डाला है। नमक थोड़ा सा ज़्यादा डालना है क्योंकि हम चावल का पानी निकालेंगे, उसके साथ नमक भी निकल जाता है। फिर थोड़ा आधा चम्मच तेल डाला है और आधे नींबू का जूस भी डाल दिया है। चावल हम लोग पक पकने के बाद देखिए चावल ओवर कुक नहीं होना चाहिए, यहाँ ये भी ध्यान देना है। चावल पकने के बाद उसको छलनी में डाल दीजिए तो आज उसमें से जो एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाएगा और चावल ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। एक कढ़ाई में मैंने दो चम्मच तेल डाला है, उसमें एक चम्मच डाला है लहसुन, आधा चम्मच अदरक और पाँच छः हरी मिर्च जो मैंने फाइनली कट कर लिए है, दो मीडियम साइज़ के प्याज वो भी फाइनली कट कर लिए, Spring onion का वाइट पार्ट वो भी मैंने फाइनली कट करके वो भी डाल दिया। उसके बाद गाजर डाला है। गैस की फ्लेम हमेशा हाई रखनी है क्योंकि सब्जियों का कच्चापन निकलना चाहिए, वो पकनी चाहिए लेकिन उसका क्रंच नहीं जाना चाहिए, इसके लिए हम हाई फ्लेम पे पका रहे हैं। उसके बाद डाल दिया है मैंने शिमला मिर्च और French beans, इसको भी फाइनली कट करके डाल दिया है और ये भी हाई फ्लेम पे ही मुझे पकाना है, तीन से चार मिनट बस। इसके बाद मैंने डाल दिया है नमक। नमक थोड़ा ध्यान से डालिए, चावल में भी नमक डाला है, हम भाजी सब्जियों के हिसाब से ही नमक डालेंगे। तो मैंने नमक डाल दिया है। अभी मैंने फाइनली कट की हुई cabbage यानी पत्ता गोभी डालनी है इसमें। पत्ता गोभी मैंने डेढ़ कटोरी ली है। पत्ता गोभी का जो प्रमाण है वो सबसे ज़्यादा लिया है। बाकी सब्जियां जो है मैंने वन फोर्थ वन फोर्थ कटोरी ली है। और ये सारी तैयारी पहले से ही करके रखनी है हमें, तो ही हमारा जो चावल है वो फटाफट होगा। यानी सब्जियाँ आप सब फाइनली कट करके रखो, उसके बाद ही आप कढ़ाई चढ़ा दो, कढ़ाई पे तेल चढ़ा दो। फिर ये सब्जियाँ मुझे क्रंच रहना चाहिए लेकिन गलनी नहीं चाहिए, ध्यान रखिए, तब तक ही पकाना है हाई फ्लेम पे। तो मेरी तीन से चार मिनट में हमारी पत्ता गोभी भी क्या हो गई है, पक गई है। उसके बाद मैंने एक चम्मच भर बड़ा चम्मच डाला है चिली सॉस, आधा चम्मच डालना है सोया सॉस और वन फोर्थ चम्मच डालना है मुझे विनीगर। अगर आपके पास चिली सॉस नहीं है तो आप टोमेटो सॉस डालिए और लाल मिर्च का पेस्ट डाल दीजिए तो भी चलेगा, लेकिन उसको भी तेल में थोड़ा सा फ्राई कर लीजिए। उसके बाद मैंने Spring onion डाल दिए थोड़े से, बाकी Spring onion हम लोग हमारा जो चावल है यानी veg fried rice तैयार हो जाएगा उसके बाद डालेंगे। अभी इसके बाद मैंने डाली है सात से आठ काली मिर्च जो मैंने फ्रेशली कट कर ली है। चावल डालो, चावल ऊपर से नीचे तक एक साथ मिक्स कर लो। ये भी सब काम हमें हाई फ्लेम पे ही करना है। तो देखिए चावल को हम लोग इस तरह से मिक्स कर लेंगे ऊपर से नीचे तक। आपको अगर कलर और डार्क चाहिए तो आप और थोड़ा सोया सॉस ऐड कर दीजिए। तो देखो इस तरह से हम लोग उसको मिक्स कर देंगे। और दोस्तों आपको मेरा चैनल अच्छा लगता हो तो please subscribe my channel, like का बटन भी दबाइए और शेयर ज़रूर कीजिए। और चाहे तो आप इसमें अजीनोमोटो डाल सकते हैं, नहीं डालेंगे तो भी चलेगा। वैसे तो fried rice हेल्दी भी है क्योंकि इसमें बहुत सारी सब्जियां हम लोग यूज़ करते हैं और जो सब्जियां बहुत गली नहीं है तो उसके विटामिन भी वैसे के वैसे हैं। तो घर पे ज़रूर ट्राई करना veg fried rice. और देखिए अब हमारा rice एकदम मस्त तैयार है, उसका कलर भी एकदम सुपर्ब आया है, टेस्ट में भी एकदम मस्त हुआ। तो घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। Thank you.